हेलो इन वेलकूम फ्रेंड्स आपका अपना और फ्यारा यूटूब चैनल राज क्लास के एक और वहतर वीडियो में आपका स्वाग थे तो इस वीडियोस में हम बात करेंगे भिहार बोर्ड क्लास 10 की हिंदी के बाड़े मिरदोस्त बात करेंगे हिंदी गोधली भागदू है चैप्टर साथ है परंपरा का मुल्यांकन यहे करनिवन्ध है और इसके लेखक का नाम है राम विलास सर्माजी इसके लेखक है तो यह जो आपका वीडियो में दे रहा हूं न चैप्टर सेबिन का परंपरा का मुल्यांकर है इसके एक्सराइज से जितने सम्मधित महत्पुन जो परस्न है सभी के बारे में हम लोग बारी इसकी से इसमें डिस्कस करेंगे पूरी कॉंसेट आपको देंगा और आपके चैप्टर से पूरी डिटेल इसमें हम कर देते हैं जिससे किसी भी चैप्टर का आपको बारे पूरा डिटेल मालूब रहता है तो उसका कुस्टन एंसर आप लोग खुद भाख खुद लेक्स पाते हों और इस वीडियो इसको एक दुबार अगर जो देखते हैं तो आपको इसको दुबारा देखने का दुबारा लेखने का जरुवत नहीं पर तापको जिंदगी भर के लिए आपको याद हो सकता है इस सीज़ को बारे की से समझेगा तब ठीक है सभी का आप समधान कर सकते हैं नए एक दिसा मिलती है किसी चीज़ को करने के लिए किसी चीज़ को सोचने के लिए एक नए दिसा मिल जाती है हिंदी को परने से प्रमपरा के ग्यान किन के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है और क्यों जो प्रमपरा का ग्यान हो रहा है वह किन के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है और क्यों तो देखेगा जो लग सहित में यूग परिवर्तन करना चाहते है जो लोग लकीर के फकिर नहीं बनकर यह भी आएक को आप समझ रहे हैं ठीक है क्योंकि परंपटिसिल अलोचनग का बिकास होता है अरथात प्रणगतिसिल परंपट आलोचनग साहित्परंपटरा का मुर्त ग्यान है ये इसमें बता रहा है आपको फिर दूसरा नमर जो प्रसन क्या है क्या करा है परंपरा के मुल्यांकर में सहित के वर्गिये के आधार पर वर्गिये आधार पर विवेक लेखा के वर्गिये के आधार पर विवेक को लेखा के महत्पूर मानता है क्योंकि सहि दित का मुल्य लिएांकड़ है तू प्रथम उस सहित का मुल्य निर्धारण अविश्यक है जो सो में जो स्धा shitty है। फुर तिसरा नमर प्रस्टन के है सहित का कौन सा पक्ष् अपेश्य क्लित अस्थाई होता हैand Dip GAR Absol के जिए प्रस्ण में आपको दे रहा हूं इसका एंसर जो आपको सटिक है बहुत बहतर है इसको आप लेकर याद जरूर किज़ें अमने दोस्त तिसरा नुमर को फिर से समझेंगे सहित का ग्यान सोरी सहित का कौन सा पक्ष अपेक्षा क्लित अस्थाई होता है इस संबन्ध में लेखा किराए अस्पस्ट किज़ेगा इसका एंसर क्या हो जाएगा सहित मनुस के संपुर्न जिवन से संबन्ध है जो सहित है ने मनुस के संपुर्न जिवन से संबन्ध रखता है आर्थिक जिवन के अलावा मनुस एक प्राणी के रूप में भी जिवन बिताता है यानि आर्थिक जो जिवन है उसके अलावा जो मनुस एक प्राणी के रूप में अपने जिवन को यहाँ पे व्यादीत करता है सहित में मनुस को बहुत सी आदीम भावनाएं उसकी आदीम भावनाई प्रतिफलित होती है यह प्रतिफलित उठते रहता है उससे तरह की आदीम भावनाई जो उसे प्राणी मातर से जोडता है उसको एक प्राणी से दुसरे प्राणी में वह जोडता है सम्मंध को जोडता है सहित केवल विचारधारा मातर नहीं है जो सहित है एक विचारधारा नहीं है बलकि उसमें मनुस का इतिहास का बोध उसकी भावनाओं को वेंजित होती है याणि सहित को सिखने से एक दुसरे मनुस की मन की लगाव होती है यह कागस पर ही एक विचारधारा मातर नहीं है एक विचार नहीं है साहित वह एक मन से दुसरे मन के एक मिलन के रूप में बताता है इतिहास में बता रहा है कि मनुसका इतिहास बोध उसकी भावनाओं विवेंजित होती है सहित का यह पक्ष अपेक्षाक्रित अस्थाई होती है फिर अगला अमर जो परसनाता है राजनितिक मुल्यों से सहित का मुल्य के अधिक अस्थाई कैसे होती है इसका इंसर क्या होगा राजनितिक का मुल्य से सहित के मुल्य से अधिक अस्थाई होता है जो राजिन्दी का मुल है साहित के मुल से एक और स्थाई होता है इस पक्ष में लिखा कहते हैं कि अंग्रेज कवी टेनी सन ने लैटीन कवी वर्जिल पर एक कवीता में लिखा कि रोमन समराज का बैभब समाप्त हो गया है एक कविता में उन्होंड लिखा कि जो रोमन समाज है उसका वेभब समाप्त हो गया है पर वर्जिल के काब्बे सागर की धोनी तरंग हमें आज भी सुनाई देती है जो वर्जिल है उसकी काब्बे धोनी जो आज भी हमें सुनाई देती है लिखा कह रहा है और हिर्दय को आन में चमकते नजर आएंगे उहां के कभी जो आकास में चमकते नजर आएंगे तो उसका प्रकास पुर्व की ओर से अपेक्छा करित क्रोलों की नहीं दिशा देगी यह इसका एंसर हो जाएगा फिर अगला नमर पांच नमर प्रसनी क्या है क्या कह रहा है भारत की बहुजातिय बल्कि हमारी राष्टियता बहुजातिया को अपने में परोकर पिरोकर आजूतिय माना जाता है फिर एकला जो कर्स्ति नमर आता है चो नमर निमंद का समापन करते हुए लेखक कैसे स्वपने देखता है उससे साकार करने में परंपरा को क्या भूमिका हो सकता है विचार क होगी उसका सहितकार की रचना को पढ़ें गे उस समय वा जो रचना कर पढ़ेंगे उसका आपको परिकिस से मानीं परया है जो आपके द Iímka गया इस अभी cancer को आप इसके इन्सरोट करके यहां पे लिख लेज़ेगा और उसको याद किज़ेगा दो बार तिन बार दिखेगा तो आपको याद हो जाएंगे क्योंकि यह बहुत आराम से लिखा गया है आपके लिए वहतर अंदाज में लिखा गया है कोई दिक्कत नहीं होगा याद करने में जल्दी चल्द हो जाएंगा एक वड़ जादा समस्या होगा एक पर्मपला का जो ग्यान है उसको पर पर द्रीजिएगा उसके प्रश्न आपको अराम से याद हो ओजएगे तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा ताकि में नोट फिक्सिन आपको सबसे भले मिलता रहेगा तो में नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंदे